कथावाचक Devkinandan Thakur जी हमारे साथ में हैं और आए इन दिनों आपने देखा होगा जहाँ जहाँ जाते हैं कथा के साथ में एक वाक्य जरूर बोला जाता है कि Shri Krishna janmbhumi को मुक्त कराना है। ये धर्म संसद भी, संतों का संसद भी, ये सारी चीज़ों में भी इस समय इन्वॉल्व हैं। अभी और क्या-क्या कर रहे हैं पूछते हैं। अ, आपको हमने देखा कथा सुनाते सुनाते बीच में एकदम से कृष्ण जन्मभूमि का मामला आता तो लोग लोग सोचते हैं कि कहीं राजनीति तो नहीं हो रही है, ऐसा सोचते हैं लोग।
जो लोग सोचते हैं उनको पूर्णतः हक है कि वो जो चाहे सोचें, लेकिन मेरा ये अधिकार है कि मैं अपने कृष्ण की बात करूं। मैं जिनकी कथा कर रहा हूं श्रीमद् भागवत कथा, वो भगवान Shri Krishna की कथा है। और श्रीमद् भागवत कथा को कहते कहते मुझे 28 साल हो गए और इन 28 सालों में जब राम मंदिर का निर्माण 500 वर्ष बाद होता है तो एक कल्पना, एक भावना, एक उद्देश्य मन में आता है कि कैसे भी अयोध्या की तरह Mathura का भी भव्य निर्माण होना चाहिए। जैसे रामलला 500 वर्ष के कलंक से मुक्त हुए हैं, वैसे ही कन्हैया भी मुक्त होने चाहिए। तो एकदम से नहीं है, ये मेरे मन में है, ये मेरा संकल्प है। ये जो दिल्ली में भागवत हुई है, इसका एकमात्र संकल्प था कृष्ण जन्मभूमि की मुक्ति के लिए। और ये कथा को करने में बहुत क्रिटिकल कंडीशन है मैंने फेस की है, सो I don't mind कि मुझे क्या फेस करना पड़ा, लेकिन संकल्प आज पूरा हुआ। और आज हजारों लोगों ने ये संकल्प किया कि हम ये कथा का फल कृष्ण भूमि को देते हैं और वो कृष्ण भूमि जल्दी से मुक्त हो। तो आप देखना, वेट एंड वॉच।
कुछ लोग ये कह रहे हैं देश संसद से चलेगा या फिर धर्म के आधार पर चलेगा, हम लोग कहाँ जाएंगे, ऐसा बोल रहे हैं लोग।
जो लोग कह रहे हैं वो खुद ये सोच लें कि उन्होंने कैसे चलाने की इच्छा बना रखी है। हम पे उंगली उठाने से पहले देख लें, वो हमारी तरफ एक उंगली कर रहे हैं तो अपनी तरफ चार उंगली कर रखी है उन्होंने। और ये प्रत्यक्षम किम प्रमाणम मेरे से मत पूछवाओ, जो लोग पूछ रहे हैं ना उनको खुद पता है कि वो क्यों कौन सी चाल चल रहे हैं। तो मेरा अभिप्राय है, हम तो सत्य को मानते हैं, हम सनातन को मानते हैं, हम संविधान को मानते हैं, और इस संविधान ने हमें फंडामेंटल राइट दिया है कि हम अपने अधिकार की बात करें।
अच्छा, वो कहते हैं कि हमको भी दिया है।
हाँ तो दिया है, तो दोनों ले लो, संविधान तो दोनों के लिए, सभी के लिए है। जो इस देश में रहते हैं, संविधान, संविधान ने सबको हक दिया है, है ना। तो जैसे हम लोग एक शादी करते हैं वैसे एक शादी करो, जैसे हमारे दो बच्चे हैं वैसे दो बच्चे करो, 40 की क्या जरूरत है। संविधान को कब तक मानेंगे? जब तक हमारी बात करेगा। और जब हम लोग नहीं मानेंगे तो किसकी बात करते हो? फिर धर्म की बात करते हो, है ना। ये डबल बात है कि नहीं? तो हम लोग संविधान को फुली मानते हैं। और कृष्ण भूमि पे तथ्य है, सत्य है और ग्रंथ है।
सब कुछ हमारे साथ में है कि Mathura सतयुग में हमारी थी, Mathura त्रेता युग में हमारी थी, Mathura द्वापर युग में हमारी थी और Mathura कलयुग में भी हमारी ही होगी।
नहीं, फिर अभी भी फिर ऐसा क्यों कि अभी भी उसके लिए आंदोलन करना पड़ रहा है? क्या कोर्ट में सही तथ्य नहीं जा पा रहे हैं या कहाँ कमजोरी कहाँ है इस समय?
हम आंदोलन नहीं कर रहे हैं, हम जन जागृति कर रहे हैं। आज ये कथा में हमने सात दिन से यहाँ बैठे हैं। कौन सा आंदोलन हमने सड़क घेर ली, किसके खिलाफ नारे लगा दिए, किसके लिए हमने मुर्दाबाद मुर्दाबाद कह दिया? जितने शांतिप्रद तरीके से अपनी बात को सनातनी रखते हैं उतना विश्व में कोई नहीं रख सकता। हमने शांति के साथ में इतना सुंदर आयोजन किया है। सात दिन हो गए। शुरुआत में पुलिस ने हमसे, प्रशासन ने हमसे कहा इतने लोगों से ज्यादा नहीं आएंगे, नहीं आने दिए। अभी भी जितने लोगों की कैपेसिटी बताई उससे ज्यादा एक नहीं मिलेगा आपको यहाँ। ये है सनातन की दृढ़ संकल्प और ये हमारे संविधान और कानून को मानने की इच्छा शक्ति। इतना और किसी में पाल के दिखवा दो।
नहीं, आप शांतिपूर्व कार्य कर रहे हैं, लेकिन ये जो काम है वो तो लग नहीं रहा कि शांतिपूर्व हो पाएगा, क्योंकि उसके लिए बहुत सारा श्रम चाहिए रहेगा। वो बोल रहे हैं कि कोर्ट में सारी चीज़ें जा रही हैं और हमारे खिलाफ चीज़ें हो रही हैं। हम एक ले लिए राम मंदिर, दूसरा वो आ, काशी में ऐसा कर रहे हैं, अब तीसरी जगह तो कि ये टकराव कब तक? कुछ लोग बोलते हैं छत्तीस सौ है, कुछ लोग बोलते हैं छः हज़ार मंदिर हैं, उसकी लिस्ट लेके बैठे हैं।
जितनी छत्तीस सौ छत्तीस हजार के लिस्ट लेके जो बैठे हैं ना, तो इन लिस्टों को पढ़ के जिनके पेटों में दर्द हो रहा है, पहले तो ये सोच लें कि उन दुष्टों ने क्या किया था जो आक्र-, आक्रांता थे, जिन्होंने इस देश की अस्मिता पर, धर्म पर, भावनाओं पर, देवी देवताओं के मंदिरों पर जिन्होंने क्रूरता के साथ आक्रमण किया था, वो कौन थे? इनके कोई रिश्तेदार नहीं थे, <clears throat> फिर भी उन्हीं के साथ खड़े होते हो। हम लोग, हमारे योगी जी ने तीन चीज़ें कही हैं, तीन चीज़ें मांगी हैं। अयोध्या हो गई, काशी और Mathura, और इन दोनों को प्राप्त किए बगैर कोई भी सच्चा सनातनी तो मौन बैठेगा नहीं, चाहे पार्टी कोई भी हो उसकी।
मनाएंगे कैसे पर? क्योंकि हमने ये देखा बहुत सारी चीज़ें कोर्ट में भी 500 साल के बाद में फैसला आया है वाला, और ये अभी आपने हमने देखा कई कई दिन से सक्रिय हैं, एक दो साल से मैं आपको देख रहा हूँ जगह जगह आप जन जागृति कर रहे हैं, लेकिन फिर अब आगे क्या? मुझे लगता है बड़ा कोर्ट में जाएगा, बड़ा स्लो प्रोसीजर। कोर्ट ने ये भी कहा था, बीच में एक अर्जी लगाई गई थी कि भाई यहाँ पे जैसे सर्वे होता है एसआई का वो हो, उसको फिर खारिज कर दिया गया। लेकिन
आप एक बात बताओ, कृष्ण भूमि पे सर्वे हो चुका है,
हम्म उन्नीस सौ पचपन के आसपास में भी ये उन्नीस सौ हाँ हुआ था।
हुआ हुआ है ना, फिर उसमें क्या कहा?
हम्म उसमें वो मृदभांड वगैरह भी मिले थे पुराने समय में।
तो फिर किसके थे वो, क्या सबूत है वो?
हम्म हम्म
वो मेरी कंपनी थी, एस आई मैं है, मैं डायरेक्टर हूँ, क्या आप डायरेक्टर हैं उसमें?
हम्म हम्म नहीं, लेकिन उसको माना नहीं जा रहा ना, यही चक्कर है।
या वो क्यों नहीं माना जा रहा है? क्यों नहीं माना जाएगा भाई?
हम्म
कौन है जो नहीं मानते? संविधान नहीं मानेंगे, एसआई के सर्वे को नहीं मानेंगे, हम सिर्फ इसी को मानेंगे, हमारी थी, हमें सब छीन लो, पूरा वक्फ बोर्ड के माध्यम से पूरे भारत पे कब्जा कर लो, सब तुम्हारा ही है, हमारा तो कुछ है ही नहीं।
हम्म
इसको मान लेंगे तो फिर यही घोषित करवा दो कि पाकिस्तान में जाओ, हम तो पाकिस्तान में रह रहे, घोषित करवा दो। न्याय को मानोगे नहीं, संविधान को मानोगे नहीं, कंपनी के सर्वे को मानोगे नहीं, राष्ट्रपति को मानोगे नहीं, और संविधान सब किसको मानोगे फिर? जोर जबरदस्ती नहीं चलेगी इस देश में। अब हो लिया पुष्टिकरण, अब नहीं होगा। अब सत्य के साथ संविधान सत्य के साथ लागू हो इस देश में, और सत्य को स्वीकार करना पड़ेगा।
हम्म।
लाग लपेट नहीं होगी। अजमेर शरीफ नहीं है कि ढाई सौ बच्चियों का बलिदान दे देंगे हम लोग।
कांग्रेस पार्टी बोल रही है सांप्रदायिकता चल रहा है।
कौन कह रही है?
कांग्रेस पार्टी बोल रही है सांप्रदायिकता को बढ़ावा दिया जा रहा है। अचानक एक जोर जोर से कभी Jai Shri Ram, कभी श्री Shri Krishna हम आएंगे, बंसी वहीं बजाएंगे, चालू हो गया। बोले
कौन कह रहा बात है? कांग्रेस कह रही।
पार्टी के नेता लोग।
देखो, हम पे किसी पार्टी के खिलाफ मत बुलवाओ।
हाँ, नेता लोग हैं छोटे।
नहीं नहीं, छोटे हैं फिर छोटे लोगों की अपर, अरे फिर अपन हम और आप बात
हाँ हाँ, मतलब सेकेंड लाइन के हैं वो, सेकेंड लाइन के हैं वो, फ्रंट लाइन में तो सांप्रदायिकता शब्द बोलते हैं वो, सांप्रदायिकता फैला रही है वो।
फैला रही है।
हम्म।
ये कौन सी सांप्रदायिकता नहीं थी कि जब मंदिर सिर्फ हिंदुओं के मंदिर सरकार के कब्जे में किए गए? ये क्या था? क्या था ये? ये 89 में मंदिर का उसका ताला किसने खोला था? ये क्या था? दूसरा, अभी कर्नाटक में मंदिरों पे टैक्स लगा दिया दस परसेंट, ये क्या है? थोड़ा मस्जिदों पे भी लगा लो, क्या हो गया ये? कांग्रेस, मैं नाम पार्टी का नहीं लेना चाहता हूं क्योंकि मैं नहीं चाहता हूं कि मैं कुछ पार्टी बात करूं, लेकिन एक बात समझना, अगर सनातन को ठेस पहुंचाने की कोशिश की, कोई भी हो, मैं ही क्यों ना हूं, मैं और किसी की बात नहीं कर रहा हूं, रावण नहीं बचा। ये तो कोरोना में सिलटने वाले लोग हैं।
आप धमकी दे रहे हैं?
किसको?
रावण नहीं बचा मतलब आप क्या बोलना चाह रहे हैं?
जो धर्म के विरुद्ध जाएगा बचेगा कौन? कौन बचेगा? आज तक तो इतिहास यही कहता है कि जब ये तो धर्म ततो जय, जो सत्य के साथ खड़ा है उसकी विजय है। अच्छा, एक और बात बता दो, मन न माने जे, न माने Jai Shri Ram को, न माने जय Shri Krishna को, अपनी खुद की कंडीशन ही बता दें फिर वो आज क्या है।
हम्म। हम्म।
अभी भी आपको ये नहीं समझ में आ रहा है, सिर्फ मंदिरों पे टैक्स लगा रहे हो। हमारी आंख फूट गई, हमारी बुद्धि भ्रष्ट हो गई है, हम गोबर खाते हैं, हमें नहीं मालूम है क्या है? तुम जो है कुछ भी कर दो हमारे खिलाफ और हम फिर भी कहेंगे फलाने जी जिंदाबाद, नहीं कह सकते हम।
Secularism है बोलते हैं वो।
कौन सा Secularism है? तो वो मस्जिद पे कहा है जाएगा, मुंह डाल देते, अगर यहाँ दस परसेंट है तो मैं आठ परसेंट डाल दो, चर्च पे उड़ार दो पाँच सात परसेंट, हमें तो कोई बुराई ना है। अगर हमारे मंदिर सरकार के कब्जे में है तो दो चार इनके कब्जे में ले लो, नहीं लोगे ना, हमारी फूट गई है हमारी, हमें बुद्धि ना रही, जो ये कह देंगे वो सब सही है। वेट एंड वॉच, आज का व्यक्ति अपने धर्म के लिए जागृत हो रहा है और जो सनातन का विरोध करेगा, जो सनातन के विरोध में काम करेगा, कसम से चाहे वो कोई भी क्यों ना हो, वो मतलब समझ समझ लो मतलब क्या होगा, मतलब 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 वहां तक पहुंच नहीं पाएंगे जहां बाजबी बात है।
कुछ लोग बोलते हैं कि महाराज जी को भी राजनीति में आना है शायद।
हाँ चलो हमें टिकट दिलवा दो तुम, बोला कौन सी पार्टी दिलवाओगे? कांग्रेस दे देगी, राहुल गांधी जी हमें टिकट दे देंगे, हमें दे दें तो बात कर लो तुम, हम तो कांग्रेस से लड़े चुनाव, बताओ। ये ये है हमारे मुद्दे को भटकाने वाला काम है, समझ रहे हैं आप? ये हमारे विचारों को भटकाने वाला। जब भी कोई अच्छी बात कहे, अब राम जी के बाद कृष्ण जी की बात कर रहे हैं तो अब इनको बोले राजनीति में फंसका दो जिसे हम गाली दे सके इनको। अरे भैया हमारा उद्देश्य राजनीति नहीं है। हम आज आपके चैनल पे तुम्हारी माइक की कसम खा के कह रहे हैं हम चुनाव नहीं लड़ेंगे। और बोलो, और ये बात हम ऑलरेडी और कई चैनलों पे बोल चुके हैं। चुनाव हमारा मकसद नहीं, सनातन हमारा मकसद है। और हम दिल से चाहते हैं इस देश का भला हो, हम दिल से चाहते हैं हमारे प्रत्येक बच्चे संस्कारी हों। हम लोग वो नहीं चाहते हैं जिससे हमारे बच्चे आने वाले समय में पीढ़ी बिगड़ जाए, और वो धर्म के साथ ही संभव है। अंग्रेजी मीडियम स्कूलों में हमारे बच्चों का मामला जैसा चल रहा है आप सब देख लो जाके, जाके कभी कभी वहां से भी कैमरा घुमा लिया करो कि वहां हो क्या रहा है।
हम्म हम्म।
ड्रग्स आ रही हैं कॉलेजों में, इससे बुरा क्या कोई काम हो सकता है? सांपों के जहर बेचे जा रहे हैं, ये कहां से आ रही है संस्कृति? किसने दी? मैंने राज किया देश में, मैं हूं प्रधानमंत्री देश का, मैं कभी रहा हूं क्या कि ड्रग्स तक पहुंच जाए स्कूल और कॉलेजों में? हुक्का पी रहे हैं बच्चे। वो कौन सी पार्टी होती है जो छोटे छोटे बच्चे पंद्रह पंद्रह, वो कौन मैं, मैं, वो मैं सिखा रहा हूं उनको कि जाके तुम पार्टी में सम्मिलित हो जाओ मम्मी पापा को बिना बताए।
Rave party, rave party, rave, हाँ।
अरे महाराज देवकीनंदन तो वो कर रहा है, यहाँ आके पंडाल में देखो तमाम यंग बच्चे आपने आज अगर देखे हो, माथे पे तिलक, गले में कंठी, हाथ में कलावा, मुख में भगवान का नाम और दूसरों के लिए सम्मान, ये सिखा रहा हूं मैं।
तो लोग बोलते हैं या Hindu Rastra बनाना चाहते हैं इस देश को, इसी पे बोलते हैं लोग।
अरे ये बन ये बनेगा ना Hindu Rastra, तुम आईसू मैं सांची कह रहा हूं, जी जो आज हल्ला मचा रहे कहाँ, जिनके आने वाली पीढ़ी सुखी रहेंगी, और जिन न बने हो तो जिनकी तो हमें गारंटी है ना, जो तो रह लेंगे जो बड़े आदमी है। आए वाली पीढ़ी इनों की ऐसी मिलेगी ना, तो लिख लियो आज पॉइंट टाइम टूम सब लिख लियो, बस करो
आप ये कह रहे हैं कि एक एक साजिश है धर्म परिवर्तन वगैरह की पूरे देश की।
यार। एक, एक हीरोइन ने ब्याह करो, हम तो सूदी सूदी जानते हैं, जो हम देखते हैं बातें विचार बनाते हैं। एक हीरोइन ने करो ब्याह, अब ही करो कछु दिना पहले, और जट बाने ब्याह करो पर बाने धर्म ना बदलो, तो बाने वो एक मौलाना बोलो फतवा जारी कर दो या को ब्याह ना जाए जे।
हम्म
क्यों? बोले धर्म नहीं बदला। अब दो बातें, अगर या की शादी ना जाए तो औलाद का होगी?
हम्म।
बोलो का होगी, जायज कि ना जायज?
तो नहीं नहीं, कायदे से तो वो नाजायज़ ही कहलाएगी।
नहीं, आप कह रहे हो, मैंने नहीं कहा, मैंने नहीं कहा।
हाँ, कायदे से मतलब नियम के हिसाब से। हाँ हाँ।
ये निर्णय किसने किया? किसने निर्णय किया ये?
हम्म हम्म
मौलाना जी ने। तो इसका मतलब लड़की शादी करे तो सबसे पहले धर्म बदले।
हम्म
तो शादी क्या मतलब है? शादी का मतलब है धर्म बदलने का तरीका, समझ गए?
हम्म
और ये मेरी बच्चियों के साथ होने दूं मैं और मैं चुप बैठूं?
हम्म।
इन मौलानाओं से न पूछूं कि भाई तुम ये क्यों करवा रहे हो, जब ब्याह हो गया तो नाजायज क्यों कह रहे हो, जायज ही रहने दो। और ना नाजायज है क्यों, बोले धर्म बदलो पहले, क्या कहोगे इसको? भाई साहब आंखें आपकी हैं, मेरी हैं, बुद्धि आपके पास है, मेरे पास है। आने वाली पीढ़ी की चिंता हमको करनी चाहिए। हमें उनके बच्चों से कोई मतलब नहीं, वो चाहे जायज़ शादी करें चाहे नाजायज़ शादी करें, पर मेरी बच्चियों के साथ, मेरे सनातन धर्म के बच्चों के साथ बुरा नहीं होना चाहिए। ये मेरी जिम्मेदारी बनती है।
वो जो आपका केस है उस केस में अब आगे अपडेट क्या और क्या करने वाले हैं आप?
अभी आ, जो गति चल रही है उसे रोकने का कोशिश किया गया था, कोर्ट ने उसे ठुकरा दिया, उनकी याचिका खारिज कर दी है। और अभी जो हम लोगों की याचिका लगी हुई है, नेक्स्ट डेट में हम लोगों ने यही कहा है कि एसआई सर्वे होना चाहिए उन सीढ़ियों का, और ये पता चलना चाहिए कि वहाँ भगवान है तो हमको भगवान दे दो, नहीं है तो भैया तुम अपनी मस्जिद रखो, हमें उसकी मस्जिद से कोई मतलब नहीं। और दूसरा, कृष्णजन्मभूमि की जो तैयारियां हैं वो तो होके ही रहेंगी। इसी विषय में कल सनातन संत संसद है, जो देश के तमाम जाने पहचाने धर्माचार्य संसद है, सनातन संत संसद, जहां अपने संस्कारों की चिंतन होगी, मनन होगी और ये चर्चा होगी और पूरे चार पांच घंटे चलेगी। उसमें से जो सार निकलेगा समुद्र मंथन के बाद वो आप सबको बता दिया जाएगा। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद। Devkinandan Thakur जी महाराज कथावाचक बोल रहे हैं कि कृष्णजन्मभूमि हमारी है, होनी चाहिए, और तीन दे दो उसके बाद नहीं। आगे क्या आप देखिए, ये जो धर्म इस समय अलग-अलग जगह से पल्लवित हो रहा है वो किस तरफ जा रहा है आप जानिए। लेकिन ये ज़रूर है, ये जो इस देश में इस समय जो चल रहा है ये समय बड़ा गजब है। राम मंदिर हो गया, उधर काशी में कुछ और चल रहा है, केस का निर्णय आने वाला है और कृष्णजन्मभूमि का भी, और विधानसभा uttar pradesh में वहाँ से भी इसकी आवाज़ें आ रही हैं, यानी चारों तरफ से आवाज़ें आ रही हैं। अब आप आगे आगे देखिए, हम भी अपडेट लाते रहेंगे। कैमरामैन राहुल सिंह के साथ Bhupendra Soni, Devrahi.